अपने ससुराल क्यों नहीं जाना चाहिए? दोस्तों अक्सर एक शादी शुदा आदमी को उसके ससुराल ना जाने के सलह दी जाती है लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये मन गंत नहीं है बलकि इसका भी एक आधार है जो ये बताता है कि कैसे आपका ये खदम आपको बरबादी की तरफ ले जा सकता है चलिए इसे एक छोटी सी कथा के जरीए बताते हैं एक बहुत बड़े विद्वान थे पुरे गाओं में उनका काफी नाम हुआ करता था लेकिन उनके पिता कभी भी उनकी तारीफ नहीं करते बस ये कहके टाल देते कि अभी तो ये बच्चा है कुछ नहीं जानता एक दिन इस बात से परिशान हो उसने अपनी पिता को कुलहाडी से काटने का फैसला किया और रात में कुलहाडी लेकर उनके कमरे के बाहर पहुँच गया दर्वाजे पर पहुँचते ही उसे अंदर से अपनी मां की आवाज आई वो अब उसके पिता से इसी विशय पर बात करते हुए पूच रही थी कि हमारा पुत्र इतना बड़ा विद्वान बन गया है पुरे गाह में लोग उसकी कुशलता की चर्चाएं करते नहीं धकते फिर तो वो आपका पुत्र है आप क्यों उसकी प्रशंसा नहीं करते फिर उसके पिता मुस्कुराते हुए बूले अरे भाग्यवान मैं जानता हूँ वो बहुत कुशल है लेकिन मैं नहीं चाहता कि उसके अंदर इस बात का थोड़ा असा भी एहंकार आए लेकिन हाँ पीट पीछे उसकी तारीफ बहुत करता हूँ ये सुनकर वो ग्यानी पुरुश भाव विभोर हो गया और अपने पिता के चरणों में गिर कर शमा मांगते हुए बोला पिता जी कृपया करके आप मुझे माफ कर दीजिए मैं भटक गया था अपने पिता को मारने जैसा घोर पाप का खयाल मेरे मन में आया आप मुझे इस कदम के लिए सजा दीजिए पहले तो पिता ने बना किया किन तो बेटे के बार बार कहने के बाद पिता ने बेटे से बूला बिटा चलो ये बताओ, तुम्हारा सबसे ज्यादा सम्मान कहा होता है। बेरे ने उत्तर दिया पिटाजी सस्राल में। तब पिटाजी बोले बिटा ठीक है, तुम अपसे छे बहरी तक अपने सस्राल में ही रहोगे, यही तुम्हारी सस्राल है। पिर क्या था वो ग्यानी पुरुश अपनी पत्नी के साथ अपने सस्वराल रवाना हो गया, सस्वराल पहुँचते ही सब उसे वहाँ देख खुश हो गए कि बदामाद जी आये हैं, उनकी खातिरदारी करो, पहले तो वो उस ग्यानी पुरुश के लिए तरह-तरह के पकवान बनाने गए, लेकिन अगला दिन होते ही पकवानों की संख्या में कमी आ गई, धिरे-धिरे समय बीता गया और खाने में बासी रूटिया मिलने लगी, यही नहीं, उनसे सस्वराल वाले गाय को चराने और गोबर उठाने जैसे काम कराने लगे, उनकी पत्नी को ये सब पसं को वचन जो दिया था, एक दिन की बात है, वो विद्वान व्यक्ति शांत बैठे एक शलोक लिख रहे थे, तभी वहाँ उनकी पत्नी पहुंची, उनने देखते ही बोलने लगी, आप शलोक बना रहे हैं, मत बनाओ इन है, इनका कोई अर्थ नहीं है, इनकी कोई कीमत नही है, तभी वो बोले ऐसा नहीं है, मेरे एक एक शलोक की बहुत कीमत है, चाहे तो इसे आजमा लो, पती के ऐसी बाते सुनकर पत्नी उस शलोक को लेकर बाजार में बेचने निकल गए, सब वहाँ खाने पीने की वस्तूएं वस्तरित्यादी बेच रहे थे, तो वो खोज पत कि जो भी सामान बाजार में नहीं बिक रहा होगा, वो उसे खरीद लेगा, राजा ने विद्वान पुरुष की पत्नी को बैठे हुए देखा, तो उसने पूछा, ये तुम क्या बेच रही हो, तो उसने जवाब दिया, ये शलोक हैं जो मेरे पती ने लिखा है, राजा की कीमत पूछने पर पत्नी ने उसे एक लाख स्वर्ण मुद्राएं बताया, क्योंकि राजा अब वचन बद था, तो उसे वो शलोक की मोह मागी कीमत चुकानी ही पड़ी, और विद्वान पुरुष की पत्नी इतनी सारी स्वर्ण मुद्राएं लेकर घर पहुँच गई, घ कीमत दुनिया धन्द की संगी है, यहां कोई किसी का सम्मान नहीं करता, सम्मान करता है तो उसके पत्गा, उसकी संपत्ति और उससे होने वाले लाप का, बहुत कम लोग होते हैं, जो आपके वास्तविकता के साथ आपको अपनाते हैं, इसलिए जो पती ये समझते हैं कि पादर सम्मान हो रहा है तो उन लिए ये जानना बहुत जरूरी है कि सम्मान भी थोड़े दिनों तक ही होता है। वो कहावत तो आपने सुनी होगी कि दूर के ढोल सुहाब ने लगते हैं। इसलिए जितनी आप दूरी बना के रखेंगे उतना ही सम्मान आपको मिलेगा। आप इस बारे में क्या सोचते हैं हमें नीचे कॉमेंट करके जरूर बताएं।